नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। तो आज हम बनाने वाले हैं उरद दाल की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड को ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। तो दो कप हमने उरद दाल ले ली है और इसे तीन से चार घंटे पहले भिगो के रख दिया था। ये अच्छे से भीग चुकी है। अगर आप चाहें तो छिलके वाली भी ले सकते हैं और छिलका आराम से उतर जाएगा और इसे मिक्सी जार में डालकर इसे अच्छी तरीके से हमें पीस लेना है। तो चलिए इसको पीस लेते हैं। तो देखिए दाल भी हमारी अच्छे से पीस चुकी है, बहुत अच्छी तरीके से पीसी है। इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं बाउल में। तो बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और इसे हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। आप इसे एक से दो मिनट अच्छी तरीके से मिक्स करिए जिससे कि दाल हमारी फ्लफी हो सके। तो चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और कमेंट में आप अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिखिएगा जिससे कि हमको पता चल सके कि आप हमारे वीडियो कहाँ कहाँ से देखते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए इसको मिक्स कर लेते हैं। दाल भी हमारे अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हमको करना क्या है, इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। अब हम एक बाउल में दो ग्लास पानी लेंगे, इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। तो देखिए घोल भी हमने तैयार कर लिया, इसे साइड में रख देते हैं। अब मसाला तैयार करेंगे, एक प्याज लेंगे और सात आठ लहसुन की कलियाँ, इसका हमें पेस्ट बना लेना है। तो देखिए पेस्ट भी हमारा तैयार हो चुका है, इसे हम साइड में रखते हैं। और जो हमने दाल रखी है तो दाल देखिए हमारी अच्छी से फूल चुकी है, एकदम फ्लफी हो गई है बढ़िया सी। तो चलिए अब हम एक कटोरी में पानी लेंगे और पानी को हथेलियों पर लगा लेंगे और जैसे हम लड्डू बनाते हैं उसी तरह से हमें बॉल्स बनाना है। तो देखिए बॉल्स भी अच्छी तरीके से बन चुका है और हथेली पर हमने पानी लगाया हुआ है तो दाल नहीं लग रही है और इसे टिक्की शेप दे देंगे और बीच में होल कर देंगे। जैसे हम दही बड़ा बनाते हैं बिल्कुल वही शेप देना है। तो देखिए हमने शेप दे दिया है, चलते हैं गैस की ओर। तो देखिए तेल भी हमारा गर्म हो चुका है और एक एक बड़ा बना के इसी में सारे बड़े डालते जाएंगे। दोस्तों आप समझ रहे होंगे कि आज हम बनाने वाले हैं दही बड़ा, तो बिल्कुल भी नहीं, आज हम दही बड़ा बिल्कुल भी नहीं बनाने वाले हैं। आज हम बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि अगर आपने स्किप किया वीडियो तो आपको ये रेसिपी बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी। तो देखिए एक तरफ से हमारा बड़ा सुनहरा हो चुका है तो इसको हमें पलट देना है। तो देखिए सारे बड़े हम पलट देंगे।
तो देखिए सारे बड़े हमने पलट दिए हैं और इसे दूसरी साइड से भी अच्छे से पका लेंगे। तो बड़े हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो प्लेट ले लीजिएगा और इसे निकाल लीजिएगा। दोस्तों ये रेसिपी बनने वाली है बहुत ही मज़ेदार, तो इसकी बिल्कुल मत करिएगा वीडियो। तो हमने बड़े निकाल लिए हैं और इसको हम डाल देंगे जो काली मिर्च का हमने पानी बना के रखा है, इसी में हम सारे बड़े डाल देंगे क्योंकि इसे हमें भीगने देना है। तो चलिए अब हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं। तो देखिए दूसरा बैच भी हमने तैयार कर लिया है, इसको भी हम इसी पानी में डाल देंगे और इसे हमें ढक कर भीगने देना है। तो चलिए सारे बड़े हमने डाल दिए हैं, अब चलते हैं हम गैस की ओर। तो तेल भी हमारा गर्म हो चुका है, इसमें डाल देंगे लहसुन। तीन चार लहसुन लिए थे, इसको कद्दूकस कर लिया था और इसमें हम डाल देंगे। और जब लहसुन हमारा भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे प्याज और लहसुन का पेस्ट जो हम बना के रखे थे वो डाल देंगे और अच्छी तरीके से भूनेंगे, क्योंकि मसाला भूनना बहुत ज़रूरी है। अगर मसाले नहीं भूनेंगे तो मसाल सब्जी भी हमारी अच्छी नहीं बनेंगे। तो चलिए बेसिक मसाले डाल लेते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और इसको अच्छी तरीके से भून लेना है। जब तक मसाले तेल नहीं छोड़ दे देते छोड़ देते तब तक इसे भूनना है, क्योंकि मसाला भूनना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक मसाले नहीं भुनेंगे तो सब्ज़ी भी नहीं अच्छी बनेगी। अब इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और नमक डालकर इसे हमें मिक्स कर देना है। तो देखिए मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं और जो काली मिर्च में हमने बड़े भिगो के रखे थे उसमें से दो बड़े हमें मैश करके इसमें डाल देने हैं। अच्छे से मैश करके इसमें डाल दीजिएगा और इसको भी हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स ये रेसिपी तो बनने वाली है बहुत ही मज़ेदार। तो देखिए हमने दोनों बड़े अच्छी तरीके से मिक्स कर दिए हैं। अब हमको करना क्या है, जो हम काली मिर्च में बड़े भिगो के रखे थे उसी का पानी हमें सारा इसी में डाल देना है। सारा पानी इसी में डाल देना है, लेकिन बड़े अभी बिल्कुल भी नहीं डालने हैं। तो देखिए पानी हमने डाल दिया है। अब हम अलग से हमें डेढ़ गिलास पानी और डालना है। तो चलिए डेढ़ गिलास पानी और हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यह रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि ये सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए इसे बाउल होने तक ढककर पका लेते हैं। तो देखिए बाउल भी हमारी ग्रेवी हो चुकी है, अच्छे से उबाल आ चुका है ग्रेवी में। और जो हम बड़े बना के रखे थे वो इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। और इसमें अब हम डालेंगे गरम मसाला, इससे सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे हमें पाँच से छः मिनट ढककर पका लेना है। तो देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, सब्जी हमारी बनकर एकदम तैयार है, मज़ेदार, एकदम टेस्टी। और ज़्यादा गाढ़ी मत करिएगा क्योंकि ठंडी होने पर ये ग्रेवी अपने आप गाढ़ी हो जाएगी। अब इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी, इससे सब्जी का स्वाद और बढ़ेगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं, देखिए कितनी स्वादिष्ट बनी है और एकदम बढ़िया लग रही है, बहुत ही मज़ेदार। आप इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, जिसके साथ खाएंगे अच्छी ही लगेगी, बहुत ही टेस्टी बनी है। चलिए इसको एक प्लेटिंग कर लेते हैं। तो देखिए कितनी बढ़िया रेसिपी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स इसको ट्राई ज़रूर करिएगा क्योंकि ये रेसिपी आप जब बनाएंगे आपके घर में सभी लोग सारी रेसिपी चट कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। और न्यू फ्रेंड्स जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो फ्रेंड्स कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसको खाइएगा रोटी के साथ, चावल के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चावल बनाइए, ज़ीरा राइस बनाइए, उसके साथ भी बहुत टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ट्राई करके ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते, बाय।